Hello everyone, Sai Baba infotech के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम आकाश सराफ है और आज के इस वीडियो में हम रीजनिंग का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसका नाम है Blood Relation. और ये काफ़ी एग्जाम्स में पूछा जाता है, जैसे IBPS हो गया, SSC हो गया और रेलवे हो गया, और स्टेट लेवल के सभी एग्जाम्स में पूछा जाता है। IBPS, SSC, railway और ये स्टेट लेवल के एग्ज़ाम, इन सब में इसके क्वेश्चंस आते हैं। चलिए देखते हैं तो आगे कि इसके क्वेश्चन कैसे सॉल्व किए जाते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि रिलेशन कौन-कौन से इसमें इंपॉर्टेंट होते हैं, किस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं तो रिलेशन पूछ लेता है। तो ये हो गया मदर्स और फादर्स फादर, मतलब grandfather, grandfather maternal grandfather या पैटर्नल ग्रैंडफादर हो सकते हैं। पैटर्नल मतलब पिता के तरफ के और मैटरनल मतलब माँ के तरफ के। तो माँ के तरफ के मतलब ग्रैंडफादर मतलब नाना जी की बात हो रही है, और यदि पिता के फादर की बात की जाए तो दादाजी की बात हो रही है। और मदर्स और फादर्स मदर मतलब माता के या पिता की माँ, तो पिता की माँ जो है दादी कहलाती हैं और माता की जो माँ होती हैं वो नानी कहलाती हैं। और इंग्लिश में इसी तरह मैटरनल ग्रैंड मदर और पैटर्नल ग्रैंड मदर होता है। आगे देखते हैं कि मदर्स और फादर्स ब्रदर मतलब माता जी के भाई या पिताजी के भाई को क्या बोलते हैं। तो माता जी के भाई को मामा बोलते हैं और पिताजी के भाई को चाचा बोलते हैं हिंदी में। इंग्लिश में अंकल बोलते हैं और कहीं-कहीं मेंशन कर देता है मैटरनल अंकल। तो मैटरनल अंकल मतलब माता जी के भाई, मतलब मामा जी की बात चल रही है। आगे हैं मदर्स और फादर्स सिस्टर मतलब कि माता या पिता की बहन। तो माता की बहन मौसी कहलाती हैं और पिता की बहन की बात की जाए तो ये बुआ कहलाती हैं। इंग्लिश में इसे आंट कहा जा सकता है और आंट कहते हैं। और यदि माता की बहन की बात की जाए तो उनको मैटरनल आंट भी कहा जा सकता है। और आगे देखते हैं वाइफ्स फादर और हस्बैंड्स फादर मतलब पत्नी के पिता की बात करें या पति के पिता तो वो ससुर ही कहलाएंगे। रिलेशन याद रखिएगा, हमेशा खुद को, खुद को रख के देखना है, तब समझ में आएगा Blood Relation. तो आगे देखते हैं वाइफ्स मदर और हस्बैंड्स मदर। अभी यहाँ फादर की बात चल रही थी ससुर, अब माता की बात चल रही, पत्नी या पति के माँ, तो ये सास कहलाएंगी। इसके बाद सन्स वाइफ मतलब बेटे की पत्नी, बेटे की पत्नी तो बहू कहलाएंगी। और यदि बेटी का पति हो तो दामाद, इंग्लिश में सन इन लॉ। और हस्बैंड्स और वाइफ्स ब्रदर मतलब brother in law, brother in law पति या पत्नी का भाई, तो हिंदी में बहनोई साला भी कहते हैं, और पति के भाई को देवर।
आगे है हस्बैंड्स और वाइफ सिस्टर, मतलब पति या पत्नी की बहन। तो पति की बहन, बहन की बात की जाए तो पत्नी की बहन साली कहलाएगी, और यदि पति की बहन की बात की जाए तो भाभी कहलाएंगे, और इंग्लिश में सिस्टर इन लॉ। ब्रदर्स और सिस्टर्स सन, तो ये नेफ्यू, भाई या बहन का बेटा मतलब भतीजा। और ब्रदर्स और सिस्टर डॉटर की बात की जाए तो ये नीस कहलाएंगी, मतलब भाई या बहन की बेटी भतीजी। और अंकल्स और आंट सन और डॉटर, मतलब इसमें सन और डॉटर दोनों कजिन कहलाएंगे। वैसे इंग्लिश में अगर बोला जाए, अगर लड़का है तो उसे मेल कजिन बोलते हैं और लड़की है तो फीमेल कजिन बोलते हैं। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी कि एक बार और देख लीजिए, ये पूरे रिलेशन दिए हुए हैं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको समझ सकते हैं, बाकी इजी है। तो आगे हम कुछ चीज़ें और बता दूं कि Blood Relation के क्वेश्चन कैसे सॉल्व किए जाते हैं। जैसे हमेशा इसमें चार पीढ़ी होती है और खुद को इस पीढ़ी में रखना है तीसरे नंबर पे। ऐसा क्यों, मैं आगे बता रहा हूं तो समझ में आएगा धीरे धीरे। सबसे पहले देख लीजिए सेल्फ, जो हमारे साथ साथ वाली पीढ़ी में, हमारी जनरेशन में वो कौन कौन लोग हो सकते हैं। तो हम हो सकते हैं, हमारी बहनें हो सकती हैं, भाई हो सकते हैं, कजिन्स हो सकते हैं, और हस्बैंड वाइफ, ये सब इसमें आ सकते हैं। और फिर इसके ऊपर वाली जनरेशन में कौन आएगा, तो इसके ऊपर वाली जनरेशन में कौन कौन आ सकता है, फादर, मदर और अंकल, आंट और father in law, mother in law, ये सब आ सकते हैं। मामा, मौसी, बुआ सब आ सकते हैं इसमें। अगर इसके ऊपर वाली जनरेशन में बात की जाए तो इसमें कौन कौन आ सकता है, इसमें आ सकते हैं ग्रैंडफादर, ग्रैंड मदर। अब हमारी नीचे, अब देखिए यहाँ हमने खुद को रखा है, अब इसके नीचे कौन सी जनरेशन आएगी, तो इसके नीचे याद रखना, इसके नीचे आएंगे सन, डॉटर और son in law, daughter in law, ये सब आ सकते हैं, है ना। तो ये जनरेशन समझ में आई कि हमेशा खुद को इस थर्ड वाले जनरेशन में रखना है और इससे ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो पाएंगी। अब हम आगे क्वेश्चन करेंगे तब धीरे-धीरे चीज़ें समझ में आएंगी। और एक चीज़ और बता दूं कि इसके टाइप कौन-कौन से होते हैं, कि Blood Relation के टाइप कौन-कौन से होते हैं।
देखिए, कभी भी ये सबसे पहले समझ लीजिए कि Blood Relation के टाइप कौन से होते हैं। तो ये तीन टाइप के होते हैं। एक तो होता है पजल फॉर्म, एक होता है इंडिकेशन फॉर्म और एक होता है कोडिंग फॉर्म। पजल फॉर्म में जैसे दे देगा A B C D E F, एक फैमिली है, ए बी का भाई लगा, बी सी का बहन लगी या डी सी का पिता लगा, इस तरीके से बनेगा। इंडिकेशन फॉर्म में आता है कि किसी व्यक्ति को इशारा करते हुए अगर बताया गया है कुछ, कि जैसे तस्वीर पे कोई व्यक्ति दिया है और इसके बारे में बात की जा रही है, तो ये इंडिकेशन फॉर्म कहलाता है Blood Relation का। कोडिंग फॉर्म में जैसे ए प्लस बी का मतलब होता है ए फादर है बी का, इस तरीके के क्वेश्चन इसमें बनते हैं। तो हम एक एक करके सभी क्वेश्चंस देखेंगे, अगले एक एक पार्ट में सभी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और काफ़ी इजी लेवल से हाई तक हम जाएंगे। और इसमें कुछ चीज़ें और हैं, जैसे कि अगर बोलता है कि ए बी का पिता है, तो बी का पिता है, तो एक चीज़ समझिएगा, जब भी इसमें मेल या फीमेल की बात की जाए तो मेल के लिए हमेशा उसके ऊपर सर्कल कर दीजिए, और यदि फीमेल की बात आती है तो बॉक्स कर दीजिए। इसके अलावा यदि आप मेल में प्लस कर दीजिए, प्लस साइन दे दीजिए, फीमेल में माइनस दे दीजिए, यह आपके अनुसार है। इससे क्या होता है, क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी जाती है। तो जब हम क्वेश्चन आगे सॉल्व करते जाएंगे तो चीज़ें हमको धीरे धीरे समझ में आती जाएंगी। ठीक है, तो तीन टाइप होते हैं, तो इस तीनों टाइप को हम आगे पढ़ेंगे। तो चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि Anand is son of Prema, Anand जो है वो प्रेमा का बेटा है। Rajiv is brother of Prema, Rajiv भाई है प्रेमा का। और Neha is daughter of Rashmi, Neha Rashmi की पुत्री है। Neha is sister of Rajiv, Neha जो है राजीव की बहन है। तो अब इसमें रिलेशन पूछा है कि आनंद जो है वो रश्मि का क्या। तो सबसे पहले इनके शब्दों को समझना जरूरी है। इसमें बोला आनंद क्या लगेगा रश्मि का, ये चीज समझना जरूरी है। ठीक है, तो चलिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे बता दूं। बताया था जनरेशन के हिसाब से चलना है। तो सबसे पहले Anand is son of Prema, Anand Prema का बेटा है, तो ये प्रेमा हो गई। अब देखिए प्रेमा का बेटा है आनंद, तो आनंद नीचे जनरेशन में आएगा क्योंकि ये प्रेमा माँ हो गई। हालांकि इसमें अभी जेंडर डिफाइन नहीं है, पहले हम देखते जाते हैं कैसे सॉल्व होगा कि Anand is son of Prema, तो आनंद सन है, अगर सन है मेल है तो इसको मैंने सर्कल कर दिया, और प्रेमा का बेटा है। ठीक है, आगे पढ़ते हैं कि Rajiv is brother of Prema, Rajiv Prema का भाई है। तो देखिए भाई जो होते हैं वो अपनी ही जनरेशन में होते हैं, तो प्रेमा का भाई है कौन, राजीव, तो ये राजीव हो गया। राजीव प्रेमा का क्या है, भाई है, तो भाई है तो मेल।
अब आगे क्या है, नेहा इज डॉटर रश्मि, तो ना यहाँ नेहा है ना रश्मि है, तो रिलेशन आगे कैसे बनेगा, तो इस लाइन को अभी हम स्किप करेंगे। आगे देखेंगे Neha is sister of Rajiv. अब देखो नेहा बोल रहे, नेहा जो है वो राजीव की सिस्टर है, सिस्टर है तो फीमेल, बॉक्स बना देंगे। अब यहाँ पिछली लाइन जो छोड़ दिए थे वो पढ़ेंगे हम कि Neha is daughter of Rashmi, तो नेहा जो है रश्मि की बेटी है। अच्छा नेहा जो है ये रश्मि की बेटी है, तो अब इसकी है तो मतलब ये इसकी भी, ये भी बेटा हुआ, इस तरीके से ये इसके नीचे जनरेशन में आ गया। अब इसमें रिलेशन क्या बोला है कि आनंद जो है वो रश्मि से किस तरीके से रिलेटेड है, तो ये आनंद हो गया कि रश्मि, तो जब ये दोनों भाई बहन, सब ये भाई हो गया, ये सिस्टर हो गई, तो मतलब कि ये इसकी दादी या दादाजी हो गए, हालांकि यहाँ नाम दिया रश्मि। तो आनंद जो है, आनंद क्या लगा, ये रश्मि का नहीं पूछा है इसने कि रश्मि क्या लगेगी आनंद की, इसमें बोला कि आनंद जो है वो रश्मि का क्या, तो देख लीजिए ऊपर जनरेशन, यहाँ फिर ये तो दादी लग गई। भाई आनंद के पिता या माता की माँ ग्रैंड मदर, अब ये ग्रैंड मदर हो गई, तो मतलब ये अगर इसका जेंडर डिफाइन है कि ये मेल है तो ये ग्रैंडसन लगा, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ग्रैंडसन, सी नंबर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये धीरे धीरे समझ में आएगा, चीजें क्लियर होंगी। अगला क्वेश्चन है A is brother of B. अब देखिए ए जो है भाई है बी का, तो सबसे पहले देखिए ए हो गया, क्या है, भाई है, मेल, किसका, बी का, तो ये बी बना लिए। B is sister of C, अब बी सिस्टर है तो सिस्टर है तो इसको बॉक्स दे दिए, B is sister of C, तो ये सी कर लिए। C is father of D, अब सी फादर है मतलब मेल है, सी फादर है मतलब मेल है, किसका, डी का। अच्छा डी का भी जेंडर डिफाइन नहीं है, डी का। How is D related to A, तो इसका आंसर क्या होगा, बहुत लोगों ने नीस नेफ्यू दिया होगा, तो इसको समझ लेते हैं कि देखिए जब भी किसी चीज़ का जेंडर डिफाइन नहीं होता है, जब भी किसी चीज़ का जेंडर डिफाइन नहीं होता है तो हम उसका आंसर हमेशा कांट बी डिटरमाइन लगाते हैं, क्योंकि ये उस हिसाब से देखा जाए तो नीस भी हो सकता है और नेफ्यू भी हो सकता है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन यहाँ पर जेंडर डिफाइन नहीं है, दैट्स वाई आंसर होगा कैन नॉट बी डिटरमाइन। समझ में आया कि नहीं आया? फिर से समझ लीजिए कि ए जो है वो बी का भाई है, क्योंकि ए का जेंडर डिफाइन हो गया, भाई है, मेल है, और बी सी की बहन है, तो बी सिस्टर है मतलब फीमेल हो गई, बी सी की बहन है, ये सिस्टर हो गई, ये इसका ब्रदर हो गया। अब सी का बेटा कौन है, सी का बेटा या बेटी तो दिया नहीं, लेकिन ये दिया है, क्या दिया है कि यहाँ पढ़िए, देखिए कि C is the father of D, कि सी फादर है तो फादर मतलब मेल है, इसका भी जेंडर डिफाइन है, लेकिन डी का जेंडर डिफाइन नहीं है, ये इसकी बेटी या बेटा दोनों हो सकते हैं। तो उस चीज़ को ध्यान रखना कि यहाँ जेंडर डिफाइन नहीं है, तो इसलिए आप बोला है कि डी जो है ए से किस प्रकार संबंधित है, तो डी का रिलेशन ए से किस प्रकार है, तो डी या तो भतीजी होगी या भतीजा होगा, जेंडर डिफाइन नहीं है इसलिए यहाँ पर कांट बी डिटरमाइन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला बोला है कि Golu is son of Bhola, Sheetal is daughter of Golu, Chitra is daughter of Dilip and the Dilip is brother of Bhola. How is Chitra related to Bhola? Golu जो है वो भोला का पुत्र है, शीतल गोलू की पुत्री है, चित्रा दिलीप की पुत्री है और दिलीप भोला का भाई है। तो चित्रा और भोला के बीच क्या संबंध है? मतलब इसमें बोला चित्रा भोला की क्या है, इसमें मेन ये है कि चित्रा जो है वो भोला की क्या है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, सबसे पहले देख लेते हैं जनरेशन के हिसाब से कि Golu is son of Bhola, तो भोला ऊपर रख दिए, ठीक। अभी भोला का जेंडर डिफाइन नहीं है इसलिए ये गोलू कर दिया, और गोलू सन है इसलिए जेंडर डिफाइन है। Sheetal is daughter of Golu, अब देखो शीतल जो है, शीतल कर लिए, डॉटर है तो इसका जेंडर डिफाइन है, गोलू की डॉटर है। Chitra is daughter of Dilip, अच्छा अब यहाँ ना चित्रा है ना दिलीप है, तो रिलेशन कैसे बनेगा, तो इस लाइन को हम इस लाइन को स्किप करते हैं, आगे देखते हैं। Dilip is brother of Bhola, अब देखो दिलीप जो है, दिलीप भाई है ना, भोला नहीं दिलीप भाई है, तो इसका जेंडर डिफाइन हो गया, ठीक, कि दिलीप भाई है भोला का। अब यहाँ वापस इस लाइन में आएंगे, Chitra is daughter of Dilip, अब देखो चित्रा जो है वो डॉटर है दिलीप की, चित्रा जो है दिलीप की डॉटर है। तो अब रिलेशन पूछा है कि चित्रा जो है वो भोला की क्या लगेगी, तो चित्रा देखो ये चित्रा के पिता हो गए और पिता के भाई मतलब अंकल, ये अंकल लगे, लेकिन बोला इसमें चित्रा, क्वेश्चन अच्छे से समझना कि चित्रा क्या लगेगी, तो चित्रा क्या लगेगी, नीस लगेगी, भतीजी लगेगी, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सी, नीस। अगर इसमें जेंडर डिफाइन नहीं होता तो इसमें भी कांट बी डिटरमाइन हो जाता, ठीक है। तो जेंडर हमेशा ध्यान रखिएगा जेंडर डिफाइन है कि नहीं, तो हमेशा जनरेशन के स्टेप के अनुसार ही चलिएगा, तभी क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व होगा, वरना दिक्कतें आएंगी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन बोला है L is father of P, who is father of S, मतलब एल जो है पी का पिता है जो एस का पिता है। एक बात याद रखिएगा, जब भी हु आए या जो की बात करे तो इसके पहले जो कैरेक्टर आया है उसकी बात हो रही है, ठीक है। इसको देखिए समझते हैं। L is father of P, देखिए L is father, father मतलब मेल, जेंडर डिफाइन हो गया पी का। पी हु इज फादर मतलब पी की बात कर रहा है कि पी, पी की बात कर रहा है कि पी का पिता है जो एस का पिता है, जो मतलब ये पी की बात कर रहा है कि पी जो है ये भी पिता है किसका, एस का, ठीक। लेकिन एस का जेंडर अभी डिफाइन नहीं है, आगे देखते हैं। M is grandmother of R, अब M is grandmother of R. अब यहाँ देखते हैं कि आगे ये लाइन तो समझ में आ नहीं रही है क्योंकि रिलेशन बन नहीं रहा है, तो अभी इसको छोड़ेंगे, अगला पढ़ते हैं। N is paternal uncle of R who is brother of S. R जो है एस का भाई है। अब समझिए आर जो है, हु बोले ना, हु के पहले जो आया उसकी बात चल रही, तो R who is brother, brother of S, ठीक है। अब N is paternal uncle of R, अब आर में वापस आ गए, R who is son of O. अब एक चीज समझते हैं कि ये ओ का बेटा तो है, ठीक है, इसके पहले देख लेते हैं कि R N is paternal uncle of R. अच्छा, जो पैटर्नल अंकल ऑफ आर बोला है मतलब कि आर इसका बेटा, तो इसका भाई होगा जरूर, इसका भाई होगा, तो भाई कौन है, एन इज हो गया, तो N is paternal uncle of R, और अंकल है तो मेल। अब R who is son of O, तो ओ आर तो सन है किसका, पी का, और पी फादर है, तो मतलब ये ओ जो है वो मदर हो गई, ओ जो हो गई मदर हो गई। अब जब भी हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है तो आप दो लाइन खींच दो तो इससे समझ में आ जाता है कि ये पेयर हैं, जोड़े हैं, दंपत्ति। अब यहाँ एक जन कौन बचा, M is grandmother of R, तो ग्रैंड मदर है तो ये ग्रैंड फादर हो गए और ये एम हो गई ग्रैंड मदर। तो ये देखिए ये भी शादीशुदा जोड़े हो गए, ये भी हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से स्ट्रक्चर बना, तो समझ में आया। इसमें एस का जेंडर डिफाइन नहीं है और जिसमें जेंडर डिफाइन नहीं है उसको अपने से एज्यूम नहीं करना है। इसके क्वेश्चन आगे हैं। क्वेश्चन क्या बोला है, कितने विवाहित जोड़े हैं, तो कितने विवाहित जोड़े हैं देख लो भाई, एक ये हो गए और एक ये ओ पी का हो गया और ये बाकी तो नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दो, कि दो विवाहित जोड़े हैं। अगला क्वेश्चन उसी का है, उसी पे बेस्ड है। उपरोक्त प्रश्न के अनुसार एम एल से कैसे संबंधित है। एम जो है, अब देखिए एम का रिलेशन पूछा कि एम एल के क्या, एम एल का क्या, तो ये हो गई पत्नी, वाइफ, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए वाइफ। तो चीजें समझ में आ रही हैं। इसके बाद एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। बोल रहा है A is son of B, A जो है वो बी का बेटा है। तो चलिए करते हैं इसको। सबसे पहले बी बना ले। अच्छा ए इज सन है तो जेंडर डिफाइन, ए सर्कल कर दिए, ए सन है। B and C are sisters, अब देखिए B and C are sisters बोला है, बी और सी दोनों बहनें हैं, ये बोलने का मतलब है। तो बी भी फीमेल हो गई और सी भी फीमेल हो गई और ये हैं सिस्टर्स, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, E is the mother of C. अब देखिए E is the mother of C, ये ई हो गई मदर। इसको थोड़ा और अच्छे से बना लेते हैं, चलिए इधर देख लेते हैं क्या बोला है कि ए जो है वो बेटा है, ए बेटा है बी का, और बी और सी हो गई सिस्टर्स, सिस्टर्स, और सी, और फिर E is mother of C. अब E is mother of C मतलब इसकी भी माँ, दोनों की माँ हो गई, ठीक है। अब बोला है आगे यदि डी ई का पुत्र है, अच्छा डी ई का पुत्र है मतलब इनका भाई पुत्र है तो फिर मेल हो जाएगा, ये दोनों फीमेल और ये मेल, जेंडर डिफाइन भाई है। अब इनमें से कौन सा जो है कथन जो है या कौन सा ऑप्शन सही है इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग, तो इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग है डी ए का मामा है, तो देख लेते हैं। डी देखिए ए की माँ बी और बी का भाई डी, तो बनी बात है ये मामा ही लगा, अंकल, मैटरनल अंकल, तो यही पहला ऑप्शन ही सही हो जाएगा। पहला सही हो गया, लेकिन हम बाकी भी चेक कर लेते हैं क्या है। ई बी का भाई है, तो देख लेते हैं ई जो है बी का भाई है, क्या ई बी का भाई है? नहीं, ई बी का भाई नहीं है, ये तो माँ है। डी ए का ममेरा भाई है, डी क्या ए का भाई है? नहीं, ये भी गलत। बी और डी भाई हैं, क्या बी और डी भाई हैं? नहीं, देखिए डी तो भाई है लेकिन बी बहन है, इस लाइन को समझिएगा। बी और डी दोनों भाई मतलब दोनों होंगे मेल, ये बोलना चाह रहा है, जबकि ऐसा नहीं है, बी फीमेल है, बी बहन है, तो ये भी गलत है। तो ऑप्शन में कंफ्यूज मत होइएगा, अच्छे से पढ़िए समझिए तो चीजें क्लियर होंगी। अगला देख लीजिए, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। E is the sister of B, E is the sister of B, तो ई जो है सिस्टर है, जेंडर डिफाइन किसकी? बी की, ठीक है। A is father of C, अच्छा यहाँ अब ए भी नहीं है सी भी नहीं है, तो अभी इस लाइन को हम स्किप कर सकते हैं। आगे देखते हैं, B is the son of C, तो बी जो है सन है, अब बी का जेंडर डिफाइन सन है, किसका? सी का, ठीक है। अब क्या बोला है, अब आगे देखिए ये लाइन हो गई, सी मिल गया, अब यहाँ से A is father of C, अब यहाँ सी मिल गया, अब A is father of C, तो ए फादर है सी का, ठीक है। लेकिन एक चीज ध्यान दीजिए कि यहाँ पर सी का जेंडर डिफाइन है क्या? नहीं, पूरे क्वेश्चन में सी का जेंडर डिफाइन नहीं है, ठीक है। तो क्या बोला, then what is the relation of A to E, मतलब ए का ई से क्या रिलेशन, ए क्या लगता है ई का, ऐसे पूछा है, ए क्या लगता है ई का, ये नहीं बोला कि ई क्या लगता है ए के, ठीक है, ए क्या लगता है ई का, how A related to E, तो ए क्या लगेगा भाई, बनी बात है, ये बहन हो गई, अब ये इसके दादाजी तो मतलब इसके भी दादाजी, तो ग्रैंडफादर हो गया कि ए ई का क्या, तो ग्रैंडफादर। ये समझ में आई चीजें। तो जनरेशन को ध्यान रखना है, खुद को रखना है थर्ड में, अगर रिलेशन ऊपर का है तो ऊपर तरफ जाना है और नीचे का है तो नीचे तरफ आना है, इससे चीज़ें क्लियर रहेगी, एक ट्री तैयार होगा और Blood Relation के क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी जाएगी। और इसके बाद अगला क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे, ये देखिए ये करके मुझे बताएंगे, और ये सॉल्व करने के बाद अगले वीडियो में मैं इसको सॉल्व करवाऊंगा। तब तक के लिए thank you, और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ Share करें ये वीडियो अगर पसंद आता है तो, और हमारे चैनल को Subscribe करें। Okay, thank you.